जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम मोहम्मद अरशद है और स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। तो गाइज़ मैंने चैनल की, मेरे चैनल की ये पहली वीडियो है। तो गाइज़ मैं चैनल बेसिकली इस चैनल पर वो वीडियो डालूंगा जो आपको किसी न्यूज़ चैनल में नहीं दिखाई देगी, क्योंकि कुछ ऐसी वीडियो होती है जो किसी चैनल का हिस्सा नहीं बन पाती या फिर उसको इतनी इंपॉर्टेंस दी नहीं जाती जिसको इतनी देनी चाहिए। तो गाइज़ मैं सोच रहा हूँ कि आपके पास वो वीडियो पहुँचे और आप इस चीज़ से अवगत हो। तो गाइज़ मैं इसी इसके लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो बढ़ते हैं अपनी पहली खबर की ओर आपके सामने। तो गाइस की शादी की वीडियो viral हुई है जिसमें एक दूल्हा कहते हुए दिख रहा है कि उसकी सरकारी नौकरी है और उसकी डिमांडों को पूरा नहीं किया, इसकी वजह से वो बारात वापस लौटा रहा है। तो आपको ये वीडियो भी देखनी चाहिए। और साथ ही साथ दूसरी खबर ये आ रही है कि जो इलाहाबाद में आखिरी चरण का जो चुनाव था यूपी का, तो उसमें भारी संख्या में लोग इलाहाबाद वोट डालने के लिए जा रहे थे। तो उसी बीच एक सपा के नेता आते हैं और अपना प्रचार प्रसार शुरू कर देते हैं। तो गाइस तीसरी खबर जो आ रही है वो आ रही है यूक्रेन से लौटते लौटे हुए अपने स्टूडेंट्स की। तो गाइस बहुत दिनों से आपने देखा होगा कि बहुत सारे स्टूडेंट्स यूक्रेन में फंसे हुए थे और वो लगातार गुहार लगा रहे थे सरकार से उन्हें रेस्क्यू करने की, भारत सरकार से, लेकिन वहाँ से कोई मदद नहीं दी जा रही थी इतनी और काफ़ी ज़्यादा उनसे किराया वसूला जा रहा था। तो इसी बीच जो स्टूडेंट थे वो काफ़ी नाराज़ थे भारत सरकार से, तो अभी फ़िलहाल उन्हें रेस्क्यू किया जा रहा है। तो भाजपा के एक मंत्री है किशन रेड्डी, तो उनका स्वागत कर रहे थे, लेकिन उनकी तरफ किसी भी स्टूडेंट ने ध्यान नहीं दिया और उनको इग्नोर करके चले गए। तो आपको ये वीडियो भी देखना चाहिए। इसी बीच पहली खबर पर बात करते हैं। ये एक दूल्हा है, उसकी सरकारी नौकरी है और वो अपनी डिमांड को लेकर शादी से इनकार कर देता है जब उसको मंडप पर ही, क्योंकि उसकी डिमांडें पूरी नहीं होती। तो हमारे देश में दहेज लेना एक पाप है और पाप माना भी जाता है, लेकिन कुछ कुछ आदमी इस चीज़ को नहीं फॉलो करते। और और दूल्हा जो है वो बोल रहा है कि उनके जो पिताजी है वो मास्टर है। तो गाइज़ मैं एक बोलना चाहता हूँ कि जब मास्टर की ऐसी नीयत हो सकती है कि वो दहेज के लिए अपनी लड़की की शादी ना करें, तो आप सोच सकते हो कि मानसिकता हमारे देश में इन लोगों की कहाँ जा रही है। इस चीज़ को ज़रूर रोकना चाहिए और कड़े कदम उठाने चाहिए। तो सबसे पहले आप इस वीडियो को देखें और अपना ओपिनियन ज़रूर बताएं।
अभी मैं आया हूँ, आपको लाइव दिखा रहा हूँ। ये घटना जो है बिहार का है और ये गांव जो है चप्पलपुर गांव है ये। और यहाँ पे जो है लड़का जो है शादी करने से साफ इनकार कर रहा है। इसका रीजन है कि दहेज का। बारीकी से हम जानते हैं लड़-, लड़का से। जी आप बताइए क्या कारण है इसका, शादी नहीं कर रहे हैं आप?
शादी नहीं कर रहे हैं कि मेरा डिमांड अभी तक पूरा नहीं हुआ है।
किस चीज का क्या डिमांड है आपका?
मतलब अभी तक हमको कैश नहीं मिला है और सामान सब गछा हुआ था वो भी नहीं मिला है, एक चेन गछा हुआ था वो भी नहीं मिला है, तो किस आधार पर हम शादी करेंगे?
आपको पता है क्या करते हैं आप वैसे?
मेरा सरकारी नौकरी है,
अच्छा, और पिताजी आपके?
वो मास्टर साहब हैं।
अच्छा, देख रहे दोस्तों कि जैसा कि बता रहे हैं कि हमारे पिताजी जो जो है मास्टर है और इनकी भी सरकारी नौकरी आने की पढ़े लिखे लोग हैं, उसके बावजूद आपके पिताजी वहाँ पे लड़ाई कर रहे हैं, तो क्या शिक्षा दीजिएगा आप? या
गलत कहाँ है? कौन कहता है कि दहेज दहेज नहीं चलता? हर एक जगह चलता है, लेकिन कोई जानता है कोई नहीं जानता है। हमको नहीं मिला तो आप लोग जान गए, अगर मिल जाता तो नहीं जानते, बस यही बात है। जो होगा आज होगा और अभी होगा, और मेरा जो डिमांड है वो पूरा होगा तभी शादी होगा, नहीं तो हम लोग बारात लेकर वापस घर चले जाएंगे।
तो गाइस बात करते हैं दूसरी खबर की। दूसरी खबर में जो छात्रों को पीटा गया था इलाहाबाद में, आरा में, तो छात्र बहुत नाराज़ हैं क्योंकि वो बेरोजगारी के लिए ऊपर अपना प्रोटेस्ट कर रहे थे और वही प्रोटेस्ट हिंसाजनक हो गया था, तो पुलिस को लाठीचार्ज करनी पड़ती। इस वजह से छात्र जो है काफ़ी नाराज़ नज़र आ रहे हैं भाजपा की तरफ से। तो अब मतदान है तो उसी बीच akhilesh yadav के सब पार्टी के नेता वहां पहुंचते हैं और ट्रेन में प्रचार करने लगते हैं। और आप पहले ये वीडियो देखें फिर बात करते हैं। तो गाइज़ अगली खबर है, एक akhilesh yadav के समर्थक तालाब में कूद पड़ते हैं, नदी में कूद पड़ते हैं और अपने परिजनों को मनाते हैं कि वो वोट सपा को दें, जिस पर परिजन सहमति बनाते हुए बोलते हैं कि वे बाहर आ जाए, हम सपा को वोट देने के लिए तैयार हैं। तो पहले आप ये वीडियो देखें।
हम हम कसम खा रहे हैं कि हम सपा को वोट देंगे। आप बाहर आइए, हम लोग सपा को वोट देंगे।
तो गाइज़ उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ऐसी ऐसी खबरों के लिए। तो गाइज़ मेरी पहली वीडियो थी, और भी वीडियो ज़रूर आएंगी, तो आप सब्सक्राइब जरूर करके रख लेना। Thank you.